नमस्कार, आज की वीडियो में हम अर्जेंटीना देश में प्रमुख कृषि फसलों के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले अगर अर्जेंटीना की बात करें तो यह दक्षिणी अमेरिका का प्रमुख कृषि प्रधान देश है और यहाँ की अर्थव्यवस्था का प्रमुख आधार कृषि है। अगर निर्यात की बात करें तो यहाँ पर निर्यात की जाने वाली वस्तुओं में कृषि और पशुपालन उत्पादकों की प्रधानता रहती है। अर्जेंटीना में निर्यात व्यापार का 90 प्रतिशत जो भाग है वह कृषि और पशुपालन से प्राप्त होता है। और यहाँ की कृषि का अगर प्रमुख देश की बात करें तो वह है पंपास देश। इसके बाद अगर हम देखें तो पंपास एक विस्तृत समतल मैदान है जिसमें गहरी उपजाऊ जलोढ़ मृदा पाई जाती है और इस प्रदेश की मिट्टी तथा जलवायु फसलें उगने के कारण यह काफ़ी उपयुक्त प्रदेश है। और इसीलिए जो पंपास है इसको क्या है, अर्जेंटीना की कृषि का हृदय कहा जाता है। यानी कि ये क्वेश्चन पुट होता है कि अर्जेंटीना की कृषि का हृदय प्रदेश किस प्रदेश को कहा जाता है, तो वह पंपास प्रदेश को कहा जाता है। अर्जेंटीना में अगर कृषि के विकास की बात करें तो यह यूरोपियन लोगों द्वारा किया गया। यूरोपियन आवर्जकों ने यहाँ पशुपालन उद्योग, कृषि तथा कृषि पर अधिक ध्यान दिया। इन लोगों के आगमन के पश्चात ही यहाँ पर कृषि का विशाल पैमाने पर उत्पादन तथा व्यापारिक महत्व होने लगा। अगर हम बात करें अर्जेंटीना में कृषि की तो यहाँ पर कृषि और पशुपालन दोनों ही प्रमुख रूप से होता है। अतः यहाँ की कृषि में देखिए तो कृषि उत्पादन और पशुपालन दोनों का प्रमुख स्थान है। अर्जेंटीना में अगर हम बात करें कि यहाँ की फसलें कौन-कौन सी हैं तो इन फसलों में आप लोग देखोगे यहाँ गेहूँ, मक्का, जौ, गन्ना, कपास, तंबाकू इत्यादि ये फसलें क्या हैं इसमें शामिल की जाती हैं। अगर हम संक्षिप्त में इनके बारे में देखें, अगर हम इसका वर्णन करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं गेहूं की। अगर गेहूं की बात करें तो गेहूं एक महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है। गेहूं क्योंकि अपने भारत में भी बहुत अधिक होता है तो इसलिए अपने को गेहूं की जो उपयुक्त दशाएं हैं उसके बारे में तो स्वाभाविक सी जानकारी है ही, लेकिन फिर भी अगर हम इसके बारे में बात करें तो ये जो गेहूं है ये प्राय यहाँ की प्रमुख कृषि पेटी में उपजाई जाती है। और ये गेहूं की फसल जो है यह क्या है, शीतोष्ण कटिबंधीय, जो शीतोष्ण जलवायु है, कटिबंध नहीं शीतोष्ण जलवायु है, तो यह इसकी पैदा होने के लिए प्रमुख खाद्यान्न फसल है। शीतोष्ण जलवायु में गेहूं उत्पादन क्षेत्रों में आर्द्र या अर्ध शुष्क जलवायु पाई जाती है।
इसकी कृषि के लिए बीज बोते समय, इस चीज़ को ध्यान में रखना, अगर बीज बोने की बात हो रही है तो बीज बोते समय यहाँ टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस। जब प्रारंभिक विकास हो रहा है तो विकास के समय यहाँ टेम्परेचर 10 से 16 डिग्री सेल्सियस। और इसी के बीच अगर पकने की बात करें तो पकते समय यहाँ पर क्या है, 20 डिग्री सेल्सियस तापमान होना चाहिए। अगर हम गेहूं के लिए औसत वार्षिक वर्षा की बात करें तो यहाँ पर वर्षा की 30 से 75 सेंटीमीटर जो वर्षा है वह आवश्यक होनी चाहिए। इससे कम वर्षा होने पर सिंचाई की सहायता से गेहूं का उत्पादन किया जाता है, यानी कि अगर इससे वर्षा कम हो जाती है तो फिर सिंचाई करके गेहूं का उत्पादन किया जाता है। इसके उत्पादन हेतु सामान्य ढाल युक्त धरातल, समतल धरातल, उपजाऊ मृदा आवश्यक है। और वर्तमान समय में अगर देखें तो गेहूं का उत्पादन बड़े-बड़े फॉर्मों में मशीनी यंत्रों, ट्रैक्टरों इत्यादि के द्वारा किया जाता है। गेहूं जो है यह अर्जेंटीना की प्रमुख खाद्यान्न फसल है। यह दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में गेहूं उत्पादन में क्या है, प्रथम स्थान है। अकेला जो अर्जेंटीना है, यानी कि अपने क्या है, अर्जेंटीना देश की बात कर रहे हैं, तो जो अकेला अर्जेंटीना है यह क्या है, जो दक्षिणी अमेरिका है उसका एक तिहाई भाग जो है यह अकेला अर्जेंटीना उत्पादन करता है। और अगर देश में देखें तो यहाँ पर सर्वाधिक गेहूं निर्यात रोजारियो जो बंदरगाह है वहाँ से होता है। और अर्जेंटीना में पंपास का मैदान है वो सर्वाधिक गेहूं उत्पादन क्षेत्र है। इसके अलावा अगर देखें तो गेहूं उत्पादन में गेहूं के साथ साथ अन्य फसलें उपजाई जाती हैं, अर्थात यहाँ पर क्या है, मिश्रित कृषि की जाती है। गेहूं के साथ मक्का हो गया, सन हो गया, ये भी कृषि की जाती है। और गेहूं के साथ जौ भी उगाया जाता है। यहाँ पर अगर घास की बात करें तो अल्फा अल्फा जो घास है, जिसके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं पिछली वीडियोज़ में, तो अल्फा अल्फा घास भी पैदा की जाती है। और इसका प्रमुख कारण क्या है रहता है कि अल्फा घास का क्षेत्र ग्रामीण जनसंख्या का आधार क्या है, पशुचारण है। और अल्फा अल्फा जो घास है इसके बारे में आप लोग जानते ही हो कि यह क्या है, पशुओं का प्रमुख खाद्यान्न है। तो इसके साथ ही क्या है, यह गेहूं क्या है, यहाँ की प्रमुख उत्पादक या खाद्यान्न फसल है। अगर हम गेहूं में वैसे नॉर्मल बात करें तो जो यहाँ के दक्षिणी भाग है यहाँ पर इसका जो पहले इसका उत्पादन ज़्यादा था, अब प्रति हेक्टेयर घटकर 20 से 30 बुच्छल प्रति हेक्टेयर तक रह गया है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं मक्का की, जो मक्का की फसल है, मक्का क्या है, अर्जेंटीना में देखें तो यहाँ पर क्या है, यह प्रमुख फसल है मक्के की भी। और वैसे अगर बात करें तो गेहूं और चावल के पश्चात मक्का यहाँ पे क्या है, तीसरा प्रमुख खाद्यान्न फसल है। और अर्जेंटीना क्या है, मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक देश है।
दक्षिणी अमेरिका में ब्राज़ील के पश्चात, ठीक है ना, कि सबसे बड़ा उत्पादक तो ब्राज़ील है, लेकिन ब्राज़ील के पश्चात बात करते हैं तो अर्जेंटीना का नाम आता है। मक्के का प्रयोग अगर देखें तो ये प्रमुख रूप से भोजन में और पशुओं के चारे में किया जाता है। इस चीज़ को ध्यान में रखना कि यह भोजन में तो काम आता ही है, इसके साथ ही यह क्या है, पशुओं के चारे में भी काम किया जाता है। और विश्व में अगर मक्का उत्पादक राष्ट्रों में देखें तो अर्जेंटीना का आठवां स्थान है, जबकि दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की बात करते हैं तो दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप क्या है, सेकंड नंबर पर है। और इसी के साथ अगर यहाँ की जलवायु की बात करें जो मक्के के उत्पादन के लिए है, यहाँ अर्जेंटीना की जलवायु, मृदा और आर्थिक तत्व क्या है, मक्के उत्पादन के बहुत अनुकूल हैं। और यहाँ की वर्षा का वार्षिक औसत देखें तो वो 50 से 100 सेंटीमीटर है, जो क्या है, फसल के उत्पादन के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है। इस चीज़ को ध्यान में रखना कि 50 से 100 सेंटीमीटर है। और यहाँ पर अगर देखें तो जो फसल है, यहाँ पर उच्च ह्यूमस वाली काली मृदा पाई जाती है, जो इसके लिए बहुत ज़्यादा अनुकूल है, ठीक है ना, क्योंकि काली मृदा में इसका उत्पादन बहुत होता है। और यहाँ पर मध्य शीतकाल तथा गर्म ग्रीष्मकाल मक्का की कृषि के लिए बहुत आदर्श रहता है। यहाँ जो मक्का की उपज है वो क्या है, साल भर क्या है, वर्ष पर निर्भर मोस्टली रहती है। और यहाँ का धरातल समतल है और मक्का की खेती क्या है, मशीनों के प्रयोग से की जाती है। इसके बाद अगर हम देखें तो मक्के के निर्यात में भी यहाँ का प्रमुख जो बंदरगाह है वो रोसारियो बंदरगाह है। इस चीज़ को ध्यान में रखना कि क्योंकि गेहूं के लिए बात की थी तो वहाँ पे भी रोसारियो बंदरगाह का प्रमुख स्थान था। मक्के की बात करते हैं तो मक्के में भी क्या है, रोसारियो जो प्रमुख बंदरगाह है। इसके बाद नेक्स्ट कृषि फसल की बात करें, फसलों में आती है कपास। कपास भी भारत में बोई जाती है। तो भारत में जैसी अनुकूल दशाएं होती हैं वैसे ही क्या है, अर्जेंटीना में भी इसके लिए बहुत अनुकूल दशाएं पाई जाती हैं। कपास की सबसे पहले बात करें तो कपास एक रेशेदार फसल है जिसका उपयोग मुख्य रूप से किसमें किया जाता है, वस्त्र निर्माण में किया जाता है। अतः यह एक औद्योगिक फसल भी है। कपास की फसल के लिए अगर हम बात करें औसत तापमान की, तो तापमान इसके लिए कितना चाहिए, 20 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस। और वहीं अगर बात करें वर्षा की तो वर्षा 70 से 100 सेंटीमीटर। और मृदा की बात करें तो उपजाऊ मृदा, समतल तथा सुप्रवाहित धरातल, सस्ते श्रमिक ये इसके लिए प्रमुख रूप से आवश्यक है। और मिट्टी की उपजाऊ बनाने के लिए रासायनिक उर्वरकों का अधिकतम उपयोग किया जाता है। अर्जेंटीना की बात हो रही है। और अर्जेंटीना का जो चाको प्रदेश है इसमें क्या है, देश का सर्वाधिक कपास उत्पादन किया जाता है। चाको प्रदेश के बारे में जानते हो, जो आपको अर्जेंटीना का फिजिकल पोर्शन करवाया था, तो अर्जेंटीना को जो चार फिजिकल डिवाइडेशन किए थे उसमें एक प्रमुख स्थान था चाको प्रदेश का। तो चाको प्रदेश में मुख्य रूप से क्या है, कपास का उत्पादन किया जाता है। और इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे कपास उत्पादन के लिए प्रमुख रूप से जो क्षेत्र है वह क्या है, रेसी स्टोन स्टोनसिया, इस क्षेत्र को अच्छे से ध्यान में रख लेना। तो ये क्षेत्र क्या है, यहाँ का प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र है और इस प्रदेश में कपास उत्पादन की पश्चिमी सीमा 80 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा द्वारा निर्धारित होती है। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट कृषि फसल की बात करते हैं तो वह है जौ। जौ क्या है, एक महत्वपूर्ण फसल है। जौ जो है वह सामान्य दशाओं के साथ साथ कठोर परिस्थितियों में भी उग जाता है। इस चीज़ को ध्यान में रखना कि नॉर्मल कंडीशन भी होती हैं और इसके साथ ही यह क्या है, कठोर परिस्थितियों में भी उग जाता है। इसका उपयोग मुख्य रूप से देखें तो खाद्यान्न हो गया, पशुओं को खिलाने में और शराब बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। अर्जेंटीना में जौ का उत्पादन गेहूं की पेटी के उत्तरी भाग में किया जाता है। घरेलू खपत कम होने के कारण यह देश जौ का क्या करता है, निर्यात करता है। इस चीज़ को ध्यान में रखना कि यहाँ पर जौ की इतनी ज़्यादा मांग नहीं होती है, तो इसलिए ये क्या है, निर्यात करता है। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट फसल की बात करते हैं तो वह है गन्ना। गन्ने की बात करें तो गन्ना प्रमुख रूप से आप सभी जानते हो कि यह क्या है, उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु में उत्पन्न होने वाली फसल है। और अर्जेंटीना में अगर गन्ने की बात करें तो यहाँ क्या है, गन्ने की उपज जो है वो, वैसे भी आप लोग इसको जानते हो कि गन्ने का जो मुख्य रूप से उपज का उपयोग किया जाता है वो किसमें किया जाता है, चीनी बनाने में किया जाता है। तो यहाँ पर भी इसका अधिकतर उपयोग किसके लिए किया जाता है, चीनी बनाने में किया जाता है। गन्ना चीनी बनाने का मुख्य स्रोत होने के कारण इसका प्रमुख फसल माना जाता है। और अगर इसके उत्पादन की बात करें तो सबसे पहले इसके लिए जो टेम्परेचर है वह 21 डिग्री से 27 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। और इसी के साथ ही जहाँ जो वर्षा होती है वह 75 से 100 सेंटीमीटर इसके लिए आवश्यक है। मृदा देखें तो उपजाऊ दोमट मिट्टी होती है, पर्याप्त श्रमिकों की आवश्यकता पड़ती है। और एक चीज़ ध्यान में रखना कि गन्ना बोते समय अगर देखें तो 20 डिग्री सेल्सियस एवं क्रमिक विकास के साथ धीरे धीरे तापमान में वृद्धि होनी आवश्यक है या फिर होनी चाहिए। और अर्जेंटीना में अगर गन्ने की खेती के लिए देखें तो यहाँ पर भौगोलिक दशाएं उपलब्ध हैं, गन्ने की खेती का विस्तार किया जा रहा है। और अर्जेंटीना दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप का तीसरा बड़ा गन्ना उत्पादक देश है। इसके बाद नेक्स्ट फसल की बात करें तो वह है तंबाकू। तंबाकू की बात करते हैं तो तंबाकू के बारे में भी पता होगा कि यह क्या है, एक उष्णकटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय फसल है। यानी कि उष्णकटिबंध का यह एक पौधा है और शीतोष्ण कटिबंधीय यह फसल है। और इसी के साथ ही अगर इसमें तापमान देखें तो यहाँ का तापमान कितना चाहिए, 21 डिग्री सेल्सियस। औसत वर्षा की बात करें तो 100 सेंटीमीटर वर्षा होनी चाहिए। और इसके अतिरिक्त यहाँ पे दोमट मिट्टी, स्वच्छ आकाश, सस्ते और अधिक श्रम की आवश्यकता होती है। अर्जेंटीना जो है यह दक्षिणी अमेरिका का दूसरा बड़ा तंबाकू उत्पादक देश है।
यहाँ तंबाकू की कृषि मुख्य रूप से उत्तरी मैदानी भागों में की जाती है और यहाँ उत्पादन तंबाकू का अधिकांश भाग देश में ही खपत हो जाता है। और तंबाकू का निर्यात क्या है, बहुत कम मात्रा में किया जाता है। इस चीज़ को ध्यान में रखना है। जैसे पढ़ा था ना अभी कि जौ का तो निर्यात किया जाता है यह देश, और लेकिन जो तंबाकू है इसका बहुत कम मात्रा में निर्यात होता है। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट फसल की बात करते हैं तो वह है चाय। चाय तो सभी की आम दैनिक जीवन की क्या है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए एक आवश्यक फसल तो है ही है। इसके साथ ही यह क्या है, हमारे एक जीवन के लिए भी एक आवश्यक, जो हम कहें कि जैसे एक मानते हैं कि क्या है कि अपने रोटी कपड़ा चाहिए अपने को, वैसे ही क्या है आजकल की जीवन में चाय भी एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ बन गई है। तो चाय की कृषि की बात करते हैं तो अर्जेंटीना में चाय की कृषि का विकास हो रहा है। दक्षिणी अमेरिका का यह क्या है, प्रमुख चाय उत्पादक देश है। महाद्वीप की अधिकांश चाय जो है वह है अर्जेंटीना में उत्पन्न होती है। और इसी के साथ अगर देखें तो यहाँ प्रतिवर्ष लगभग पचास हजार टन चाय का उत्पादन होता है, जिसका अधिकतम भाग क्या है, निर्यात कर दिया जाता है। तो इस प्रकार आज हमने क्या है, आज की वीडियो में अर्जेंटीना की कृषि फसलों की बात की है, जिसमें क्या है प्रमुख रूप से फसलें गेहूं, कपास, मक्का, जौ और इसके अलावा गन्ना, तंबाकू, चाय क्या है, ये प्रमुख रूप से अर्जेंटीना में उत्पादन की जाती हैं। और इसी के साथ ही हमने क्या है, इसके लिए जो अलग-अलग फसलों के लिए आवश्यक दशाएं क्या होती हैं, यानी कि टेम्परेचर, वर्षा हो गई, श्रमिकों की आवश्यकता हो गई, मिट्टी कैसी होनी चाहिए, तो इन सभी के बारे में भी चर्चा की है। और आप इनको जो इसके लिए मेन हमने क्षेत्र बताए हैं या जगह बताई है अर्जेंटीना में भी मुख्य रूप से कि किस जगह पर कौन सी फसल का उत्पादन होता है, तो आप उसको अपने एक जो अर्जेंटीना का मैप है उसमें ज़रूर देख लेना। I hope कि आपको अर्जेंटीना की कृषि फसलों के बारे में पता चल गया होगा। Thank you.